मैं आज दुखी बाव से आप सब साथियों को ये जानकारी देना चाहता हूँ कि मैं पैंथर्स पार्टी के सभी पद्दों से जो भी जिम्मेदारियां मुझे दी गई हैं पैंथर्स पार्टी के अंदर वहां से रिजाइन करता हूँ और पार्टी के मेंबर्शिप से भी रिजाइन करता हूँ चुकि हालात ऐसे हैं कि अगर मैं रिजाइन नहीं करता तो हो सकता ये पार्टी का नहीं बलकि परिवार का जो मैटर है आने वाले समय में ये सडकों पे आ जाए ये मीडिया में आ जाए हाला कि मैं माफी चाहूंगा अपने तमाम पार्टी के लीडर से अपने पार्टी के कारेकरताओं से कि मैं बहुत जल्द बाजी में ये फैसला लेना पड़ा चुकि समय मेरे पास बहुत कम है इसलिए मुझे फैसला लेना पड़ा आपकी सला मश्वरे के बगएर लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि पार्टी के जितने भी जो मेरे साथ जुड़े हुए साथी हैं वो साथी अपना सैम खोएंगे नहीं और मैं इस मोके पे ये कहना चाहूंगा अपनी भीम सिंग जी को अपील करना चाहूंगा कि हर्षदेव जी पैंथर्ष पार्टी चलाने में उनके पास ख्यमता है वो चला सकते हैं और उनको इंटरस्ट भी है तो पार्टी की पूरे तरीके से जिम्यदारी हर्षदेव जी को दी जाए और मैं बीम सिंग जी से माफी चाहूंगा कि मैं आपने इस वार फिर पूरी टीम ने मुझे जो नियुक्त किया था पार्टी का प्रेजिडेंट अलेक्ट किया था मैं अपनी जीम्यदारी नहीं नभा पाऊंगा और इसलिए मैं रिजाइन करता हूँ और मैं अपने उदुमपुर विदान सवाग शेतर के तमाम पार्टी के लीडर्स कारेकरताओं को अपील करता हूँ कि कल हमारी जैसे हर महने की 11 तारी को मीटिंग होती है कल 11 वजे सबी साथी पहुंचें और फर्दर कोर साफ एक्षिन क्या होगा वो हम सबी साथियों के साथ बैठ के तैय करेंगे तो इस मोके पे मैं पूरी होशो आवास के साथ मैं बलवन सिंगमन कोटिया फिर से ये कहना चाहता हूँ कि मैं पैंथर्स पार्टी के तमाम पदों से आई मुक्त होता हूँ और पार्टी की मेंबर्शिप से भी मैं आज रिजाइन करता हूँ थेंक यू धन्यवाद